सभी को नमस्ते। krishi bharat चैनल में आपका बहुत स्वागत है। आइए आज जानते हैं एक महत्वपूर्ण फर्टिलाइज़र और plant growth promoter Yara Vita Bud builder के बारे में। इसमें मौजूद अवयव, कार्य, उपयोग, मूल्य आदि विस्तार से। सबसे पहले इसमें मौजूद कंपोनेंट्स को देखते हैं। इसमें 25% percent magnesium, 6.9 percent phosphorus, 10 percent zinc और 3 परसेंट बोरान है। आइए इसके महत्वपूर्ण कार्यों के बारे में जानते हैं। जब इसका उपयोग फूल आने से पहले किया जाता है तो यह फूल और फलने को बढ़ाता है। जब इसे कटाई के बाद उपयोग किया जाता है तो यह जिंक, बोरॉन और मैग्नीशियम सामग्री को बढ़ाता है और अच्छी उपज देता है। का उपयोग फ्रूट्स, सीरियल्स और नट्स में किया जा सकता है। अंगूर में इसका उपयोग फसल के तुरंत बाद किया जाता है। इसका डोसेज टू के जी पर हेक्टेयर है और इसका water requirement 500 litres per hectare है। एप्पल में इसका उपयोग फसल के तुरंत बाद किया जाता है और इसका dosage four to five grams per litre है। Water requirement 2000 to 2500 litres per hectare है। कॉफ़ी की फसल में इसका उपयोग फूल आने से पहले और कटाई के बाद किया जाता है और इसका dosage 2.5 to 3 KG per hectare है। Water requirement 1000 to 1250 litres है। चेरी की फसल में इसका उपयोग कटाई के बाद किया जाता है और इसका डोसेज 10 लीटर्स पर हेक्टेयर है। Water requirement 500 to 1000 litres per hectare है। इसे ऑल सीरियल्स में उपयोग कर सकते हैं। इसका उपयोग तब करना होता है जब पौधे दो पत्ती और नोड गठन चरण में होते हैं। इसका डोसेज 5 लीटर्स पर हेक्टेयर है और water requirement 200 to 500 litres per hectare है। नट्स में इसका उपयोग कटाई के बाद किया जाता है और इसका dosage 5 ten litres per hectare है। Water requirement 500 to 1000 litres per hectare है। One litre Yara Vita Bud builder का price thousand five hundred rupees है और यह पाउडर फॉर्म में अवेलेबल है, इसलिए इसे फसलों द्वारा आसानी से लिया जा सकता है और इसलिए अच्छी उपज मिल सकती है। आप लोग इस प्रोडक्ट को krishi bharat ऐप में खरीद सकते हैं। यदि आप अभी भी इस ऐप को उपयोग नहीं कर रहे हैं तो इसे गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और इसका उपयोग करना शुरू करें।
अगर आपको इस वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें। आप सभी को धन्यवाद।